अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है बिस्मा असगर और आप और मैं अभी तक पढ़ रहे थे एसिड्स, बेसिस और सॉल्ट्स को, जिसमें आज हम बात करने लगे हैं एसिड्स के एक और यूज़ के। इतने यूजेस हमने पढ़े हैं तो क्यों ना आज एक और यूज़ भी पढ़ लें। एसिड का एक यूज़ होता है जिसको कहते हैं एचिंग डिज़ाइन। एचिंग डिज़ाइन क्या होते हैं और उसकी क्या डिटेल है वो हम समझेंगे इस लेक्चर में, तो आए चलते हैं लेक्चर की तरफ। तो जी Students, आज हम बात करने लगे हैं एचिंग डिज़ाइंस की और ये एसिड का एक और यूज़ है जिसकी हम बात करेंगे। थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं, हमने एसिड्स के यूजेस पढ़े थे और उसमें हमने देखा था कि एसिड्स नेचुरली भी प्रेजेंट होते हैं, हमारे इर्द गिर्द प्रेजेंट होते हैं। हमने पहले भी बात की थी कि बेटा कोई भी चीज़ आपके नेचर में ऑलरेडी प्रेजेंट होती है, उसके बाद ही उसको chemistry लैब तक लाया जाता है। तो Students, आपकी जो नेचर में चीज़ प्रेजेंट है वो है एसिड। उन पे हुई डिस्कवरी, उन पे बहुत से एक्सपेरिमेंट्स किए गए और एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद ये हुआ कि एसिड्स के ऐसे ऐसे यूजेस सामने आए कि फिर उनमें देखा गया कि इसके तो यूज़ केस ही बहुत हैं। आपको याद होगा कि हमने फर्टिलाइज़र्स में पढ़ा, हमने देखा पेंट्स में, डाइज में, बैटरीज में, कहाँ आप एसिड्स को यूज़ नहीं करते। इसी तरह हमने एक और यूज़ पढ़ा था एसिड का, जिसमें हमने देखा था कि हमारे पास नाइट्रिक एसिड यूज़ होता है एचिंग ऑफ प्लेट्स के लिए, कॉपर प्लेट्स पे एचिंग डिज़ाइन के लिए। ये होता क्या है, इस पे आज हम बात करेंगे। सिर्फ नाइट्रिक एसिड ही नहीं, आपके पास एक और एसिड भी यूज़ होता है, हाइड्रोफ्लोरिक एसिड। ये दोनों एसिड्स यूज़ होते हैं आपके पास एचिंग डिज़ाइनिंग के लिए। एचिंग बेसिकली एक तरह की डिज़ाइनिंग है जिसमें एक पैटर्न बनाया जाता है गिवन प्लेट के ऊपर। वो प्लेट आपकी ग्लास प्लेट भी हो सकती है, वो कोई मेटल प्लेट भी हो सकती है। अब मेटल प्लेट की अगर हम बात करें तो हमने ये यूज़ केस पहले ही पढ़ा है कि नाइट्रिक एसिड को कॉपर प्लेट्स पे एचिंग डिज़ाइन के लिए यूज़ किया जाता है। अब हम ये देख लेते हैं कि एचिंग होता क्या है। आपको नज़र भी आ रहा होगा, जो एचिंग होती है बेटा, इसमें क्या होता है कि आपके पास प्लेट पे सबसे पहले कोई भी डिज़ाइन बनाया जाता है, जिस डिज़ाइन को उस प्लेट पे बनाना हो, मतलब ठीक है। उसके बाद एचिंग क्या करती है, एसिड आपके इस डिज़ाइन की वजह से आप जहाँ भी आपने प्लेट पे डिज़ाइनिंग की है ना, उस डिज़ाइन को थोड़ा सा इस तरह से डिज़ोल्व करेगी कि वो डिज़ाइन थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से थोड़ा सा बैठा हुआ, सिंक हुआ हुआ नज़र आएगा। तो प्लेट पे क्या किया, सबसे पहले पेंसिल से डिज़ाइनिंग कर दी, जो भी पेंसिल यूज़ हो रही है डिज़ाइनिंग के लिए। जब पूरी मेटल प्लेट या ग्लास प्लेट पे डिज़ाइन कर दिया तो जाहिर सी बात है डिज़ाइन पूरे की पूरी प्लेट पे तो होगा नहीं, डिज़ाइन होगा किसी ना किसी साइड पे, किसी कॉर्नर पे या मिडल ऑफ द प्लेट पे। उस डिज़ाइनिंग के बाद ये होगा कि आपके बाकी जो एरिया रह गया है जिस पे कोई डिज़ाइनिंग नहीं है, उसको किसी वैक्स से कवर कर दिया जाता है।
Wax stencil is used to cover it. अब वैक्स स्टेंसिल क्यों यूज़ करते हैं? हमने बात की थी Students के एसिड्स हमारे फ्रेंडली नहीं होते, एसिड्स डेंजरस होते हैं। ठीक है वो नेचर में प्रेजेंट है, ठीक है वो खाने पीने की चीज़ों में प्रेजेंट है, लेकिन आपके एसिड्स डेंजरस होते हैं। जो खाने पीने की चीज़ों में प्रेजेंट हैं वो एक बहुत ही कंट्रोल्ड क्वांटिटी है, वो इस तरह के नहीं हैं जो डेंजरस हैं। तो आपके एसिड्स की जब भी आप बात करेंगे वो डेंजरस हैं, चाहे जो मर्जी हो जाए। आप chemistry लैब में जिन एसिड्स के साथ डील करते हैं ना, वो एसिड्स बहुत ही ज़्यादा प्योर फॉर्म में होते हैं। आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप इसी तरह गए और आपने कहा ठीक है I am gonna pick an acid and I am going to experiment with it. आपको कॉशन के साथ चलना पड़ता है, एहतियात के साथ चलना पड़ता है। तो इसीलिए वो मेटल प्लेट और ग्लास प्लेट का भी तो ख्याल करना पड़ेगा जिस पर डिज़ाइनिंग हो रही है। तो हुआ क्या कि जब आपने डिज़ाइन बना लिए उस प्लेट पे जहाँ जहाँ डिज़ाइन बनाने की ज़रूरत थी, तो बाकी जिस एरिया पे डिज़ाइनिंग नहीं चाहिए उसके ऊपर वैक्स स्टेंसिल लगा दी जाएगी। वैक्स क्या करती है कि वैक्स एसिड से प्रोटेक्ट कर देती है बाकी एरिया को। <clears throat> वैक्स प्रोटेक्ट करेगी बाकी एरिया को और फिर इस तरह ये प्लेट जिसके ऊपर डिज़ाइनिंग की गई थी, इसको सबसे पहले आपने देखा कि डिज़ाइनिंग हुई, फिर उसको वैक्स से कवर किया, ताकि वैक्स से क्यों कवर किया, जिन पार्ट्स पे डिज़ाइनिंग नहीं है उनको एसिड डिस्ट्रॉय ना करे, उनको एसिड डैमेज ना करे। फिर क्या होता है कि पूरा बाथ गिवन होता है। बाथ से यूँ समझ लें कि एक बहुत बड़ा टब फॉर्म में, कंटेनर में आपके पास एसिड मौजूद होता है। इस ग्लास प्लेट या कॉपर प्लेट को उस कंटेनर में ले जाया जाता है और उसके अंदर डिप कर दिया जाता है। अब डिप करने वाले की भी तो सोचें बेटा, एसिड अगर बहुत ही डेंजरस है तो जो डिप कर रहा है वो केमिस्ट है, इसका मतलब ये है कि वो उसको वैसे तो हाथ नहीं लगा सकता। हमने बात की है एसिड्स तो डेंजरस होते हैं। तो जी हाँ, एचिंग का जो प्रोसेस है वो भी थोड़ा सा रिस्की और डेंजरस होता है। इसमें जो हैंडल कर रहा होता है इस पूरे के पूरे प्रोसेस को, उसके लिए ज़रूरी होता है कि वो अपनी प्रोटेक्शन करे, सेफ्टी ग्लव्स पहने, सेफ्टी अपने पूरे कॉस्ट्यूम भी उसका सेफ्टी हो, ताकि एसिड की स्पिलिंग की वजह से कहीं पे भी उसके ऑर्गन्स या उसकी बॉडी डैमेज ना हो। एसिड डैमेज कॉज करती है और बहुत ही बुरा डैमेज कॉज करती है, क्योंकि हमने बात की थी acids are corrosive in nature. Corrosive का मतलब है डैमेजिंग है, बर्बाद कर देते हैं, ये ख़राब कर देते हैं, मेटल का हाल बुरा कर देते हैं। अब आप मुझसे पूछेंगे कि अगर ये मेटल का इतना बुरा हाल करते हैं तो हम एचिंग डिज़ाइंस में क्यों यूज़ करते हैं इनको? Students, जब भी किसी प्लेट में या जो भी आपने ग्लास प्लेट ली या कॉपर प्लेट ली जिसमें आप डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, तो आपने उसको एसिड में जब डिप किया ना, उस पार्ट को सिर्फ जिस पे आपने डिज़ाइन की हुई है, तो होगा ये कि आपका वो पार्ट थोड़ा सा सिंक इन कर जाएगा। एसिड थोड़ा सा उस पर रिएक्ट करेगा ना, आपको नज़र भी आ रहा होगा, वो रिएक्ट करेगा और वो पार्ट आपका सिंक कर जाएगा। थोड़ा सा वो ऐसे नज़र आएगा जैसे पूरी प्लेट आपको इवन नज़र नहीं आएगी, वो डिज़ाइन थोड़ा सा सिंक किया हुआ थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से नज़र आएगा।
इस डिफरेंट डिज़ाइन का मतलब ये होता है कि यहाँ पे डिज़ाइनिंग की जा रही है, ये जो डिफरेंट डिज़ाइन बन जाता है ना, इसको बहुत ही ज़्यादा इंट्रिकेट पैटर्न्स में फिर यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये प्रोसेस जितना सु-, सुनने में डेंजरस लगता है, ये जब डिज़ाइन बन जाता है वो प्रोसेस उतना ही खूबसूरत भी लग रहा होता है। वही कॉपर प्लेट्स, वही ग्लास प्लेट्स बिकती हैं, ऑर्नामेंट्स के फॉर्म में यूज़ हो जाती हैं। तो अब पता बाद में चलता है कि कैसे इन पे डिज़ाइनिंग की गई, एसिड की फ-, तरह से। एसिड लिया आपने, बाकी प्लेट को किया वैक्स से कवर। हम पहुँचे थे इस स्टेप पे कि हमने अपनी ग्लास प्लेट या वो स्टील प्लेट जो है उसको एसिड में डिप कर दिया। इसको जब एसिड में डिप कर देते हैं तो थोड़ी देर के लिए इसको एसिड में पड़ा रहने देते हैं, एसिड को रिएक्ट करने देते हैं। डिप करने वाला जो भी होगा उसके हाथ पे सेफ्टी ग्लव्स होने बहुत ज़रूरी है, वरना उसके बॉडी को एसिड डे-, अ, डेंजर कर सकती है, कोई भी नुकसान पहुंचा सकती है, कोई भी बुरा रिएक्शन हो सकता है, स्किन डैमेज हो जाती है जब भी एसिड का रिएक्शन हो। इस वजह से जो हैंडल कर रहा है उसने बहुत ही आराम से सेफ्टी ग्लव्स पहन लेने हैं। अब वो जो आपकी प्लेट है वो डिप करके एसिड सॉल्यूशन में पड़ी रहेगी और थोड़ी देर तक, जब तक कि आपकी पूरी डिज़ाइनिंग के ऊपर सही तरह से एसिड रिएक्ट करके उसको सिंक नहीं इतना कर देता, उसको इस काबिल नहीं बना देता कि वो बाकी प्लेट से थोड़ा सा ना आपको एक साइड से तो सिंक्ड नज़र आएगा, दूसरी साइड से थोड़ा सा उभरा हुआ नज़र आएगा, जिसकी वजह से वो पूरा पैटर्न और डिज़ाइन बड़ा प्यारा बन जाता है। उसको वहाँ से निकाला जाता है, उसके बाद एसिड में से फिर उसकी वैक्स को रिमूव किया जाता है और कुछ पेपर से उसको मज़ीद गुजारा जाता है ताकि उसका जो पैटर्न है वो बहुत ही ज़्यादा, अ, प्रोमिनेंट तरीके से सामने आए। इस प्रोसेस में क्या होता है कि बार-बार आपके इस, अ, जो भी आप प्लेट यूज़ कर रहे हैं वो बहुत सी और पेपर से गुजरता है, आपने उसको शीट्स में से गुजारना है, रोलर्स में से गुजारना है और एक ऐसे पॉइंट तक लेके आना है कि जो आपका फाइनल डिज़ाइन बन रहा है ना वो बड़ा खूबसूरत होगा। आप देख सकते हैं कि वो कितना प्यारा बन गया है। तो ठीक है, हम बात कर लेते हैं that acids are corrosive in nature, acids are dangerous in nature, but that doesn't mean that it is going to take away from the uses of acids. Acids के यूजेस हैं, यूजेस उसके फिर भी होंगे, सिर्फ क्या करना है, थोड़ी एहतियात से आपने उसको लेके चलना है। जब भी आप एसिड्स को एहतियात से लेके चलते हैं तो उसके बाद ये होता है कि आप जो भी उसके साथ यूज़ करें, जिस तरह भी उसको यूज़ करें, वो डेंजर नहीं करता। अब क्या होता है कि जिन जो लोग इसको हैंडल कर रहे हैं, इन प्लेट्स को जो हैंडल कर रहे हैं, अब क्या एसिड्स इतने मासूम हैं कि उनके म-, बिल्कुल बारीक से ग्लव्स होंगे, कितने को हो जाएंगे थिक और उनको कुछ ना हो? तो जी हाँ, इस प्रोसेस में थोड़ा सा रिस्क इन्वॉल्व है, डेंजर इन्वॉल्व है, इसीलिए कहा जाता है कि ये प्रोसेस रिस्की है। इस प्रोसेस को ये नहीं कहा जा रहा है कहीं पे भी कि बिल्कुल सेफ प्रोसेस है, आप अपने घर में ले आए एसिड और इन प्लेट्स को ले आए और आप इसको करना शुरू कर दें, ऐसा नहीं हो सकता।
प्रोसेस डेंजरस है, why why because acids are very corrosive, acids are corrosive in nature, acids are harmful in nature. इसलिए बाकायदा तौर पे केमिस्ट के लिए ऐसे सूट्स डिज़ाइन होते हैं कि जब वो उनको पहनते हैं तो एक लेयरिंग बन जाती है, एक लेयर उनको प्रोटेक्ट करने के लिए बन जाती है। वो लेयर क्या करती है, मज़ीद नुकसान नहीं होने देती। जिस तरह हमने प्लेट को एसिड में डिप करने से पहले उस पर वैक्स स्टेंसिल लगा दिया ना, तो वैक्स स्टेंसिल क्या कर रही है कि जिन पार्ट्स को आप चाहते हैं कि एसिड टच ना करे, वैक्स स्टेंसिल उनके ऊपर एक लेयर बन जाएगी, एक कवर बन जाएगा। अब ये लेयर और ये कवर ये करेगी कि आपके बाकी प्लेट को डिस्ट्रॉय नहीं होने देगी। तो पेपर में पूछा जा सकता है कि इस वैक्स स्टेंसिल का यूज़ क्या है। वैसे तो ये हमारी बुक में डू you know में गिवन है और इसके बारे में वो जो येलो बॉक्सेस नहीं हमारी बुक में गिवन होते हैं उनमें ये इंफॉर्मेशन गिवन है, लेकिन कभी-कभी हो जाता है कि आपसे ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं। डू you know में से कभी-कभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन के आ भी जाता है पेपर में। होता हम क्या है, हमें कुछ आसान चीज़ें होती हैं जो याद होती हैं, कुछ मुश्किल चीज़ें होती हैं जो फिर याद होती हैं या आसान चीज़ें भूल जाती हैं। तो आपने कोशिश करनी है कि हमने अपने चैप्टर के किसी भी पॉइंट को, किसी भी टॉपिक को छोड़ना नहीं है। जहाँ आपने किसी टॉपिक को छोड़ा तो वहीं पे आपको समझ ही नहीं आएगी कि पेपर में क्या करना है। जब सारा कुछ आता होगा ना, कोई इजी चीज़ भूल भी गई तो हो सकता है आपके यही एचिंग डिज़ाइन पे क्वेश्चन आ जाए और आपको एचिंग डिज़ाइन तो याद हो, आपको पीएच स्केल भूल जाए। होता है स्टूडेंट्स के साथ। आप कहेंगे मिस पीएच स्केल तो बहुत ईजी है, कैसे एचिंग डिज़ाइन तो याद रखना मुश्किल है, ये तो पूरा प्रोसेस है जो आपने दिखा भी दिया। पीएच स्केल तो ईजी है, हमने एक डेरिवेशन की है, हमारे पास पीएच स्केल डिराइव हो गया है। लेकिन होता है ऐसे क्योंकि आपका पेपर में आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंबाइन करके आता है ना, तो मुश्किल हो जाता है। कुछ स्टूडेंट्स को ईजी चीज़ें याद नहीं रहती और मुश्किल चीज़ें याद रह जाती हैं। तो इसीलिए हमने एक बुक के डू you know भी नहीं छोड़ने, और डू you know की जब हमने बात की तो हमने ये बात की कि जो हमारे पास एसिड्स हैं वो एचिंग डिज़ाइंस के लिए यूज़ होते हैं। वही प्रोसीजर है जो अभी अभी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। इसकी बहुत डिटेल है, बहुत ही लेंथी प्रोसीजर है, बहुत सी शीट्स में से उस प्लेट को दोबारा गुजारा भी जाता है, उसके बहुत से प्रिंट्स भी बनते हैं, लेकिन आपने उन तक नहीं जाना, आपने सिर्फ इसकी बेसिक्स याद रखनी है कि किस तरह का एचिंग डिज़ाइन होता है और ये किस तरह होता है। ये डिज़ाइन बेटा आपका हमेशा क्या होगा, एक एसिड की वजह से होगा, एसिड यूज़ होगा। और एसिड्स के दो नाम हैं जो बुक में हमें गिवन है, हमारे सिलेबस में गिवन है, जो हमने याद रखने हैं। एचिंग डिज़ाइन ये नहीं होता कि सिर्फ ये दो एसिड्स ही कर सकते हैं, कोई और सोल्यूशन भी कर सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आपका सोल्यूशन एसिडिक हो ही ना हो, वो फिर भी एचिंग डिज़ाइन कर सके। कुछ सॉल्ट सॉल्यूशंस भी होते हैं जो ऐसे डिज़ाइंस करते हैं। हम सिर्फ उन डिज़ाइनिंग की बात कर रहे हैं जिसमें एसिड्स यूज़ हो रहे हैं। और दो तरह के एसिड्स हैं, एमसीक्यू में पूछा जा सकता है आपसे। एक है नाइट्रिक एसिड, जब हमने एसिड्स के यूजेस पढ़े थे उसमें हमने स्पेशली ये चीज़ देखी भी थी कि नाइट्रिक एसिड को आप कॉपर प्लेट्स की एचिंग डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ करते हैं। और दूसरी चीज़ है हमारे पास हाइड्रोफ्लोरिक एसिड, जो हमारे do you know box, yellow box के अंदर गिवन है।
हाइड्रोफ्लोरिक एसिड भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये भी वैसे एक मजाक वाला एसिड नहीं है, ना ही नाइट्रिक एसिड। देखें एसिड तो कोई भी हो तो हमने बात कर ली, मजाक तो है नहीं। तो जो एसिड्स हैं उनको जब यूज़ किया, एचिंग डिज़ाइन में यूज़ हुए वो, तो आपके पास उस सोल्यूशन में डिप हो गए। सारा का सारा डिज़ाइनिंग का प्रोसेस आप यूँ समझें कि उसी एसिड पे डिपेंड करता है। एसिड में डालने के बाद अगर तो डिज़ाइनिंग ठीक हो रही है तो उन प्लेट्स को फाइनलाइज करके आगे बेचा जाता है, फिर आगे वो जाती हैं मार्केट में जाती हैं, बहुत से लोग उनके इंट्रिकेट पैटर्न्स की वजह से उनको बाय भी करते हैं। अब आप मुझसे पूछेंगे मिस कि अगर उसके ऊपर एसिड लगा हुआ है तो इसका मतलब तो ये हुआ कि वो चीज़ डेंजरस है, हम बाय करके उसको घर में क्यों लेके आएँ? तो Students जब भी उसके ऊपर एचिंग डिज़ाइन हो जाता है तो कुछ उसकी प्रोटेक्शन भी की जाती है। उसके बाद जो हम बात करें ना, उसको बहुत शीट से गुजारा जाता है, वो इसीलिए गुजारा जाता है ताकि एसिड्स के जितने इफेक्ट उस प्लेट के ऊपर रह गए हैं वो सारे के सारे वॉश आउट हो जाएं या रिमूव कर दिए जाएं। If those effects are not removed out and the plates are sent to you know to other people for them to buy, it is going to be very harmful. So you have to remember कि एचिंग डिज़ाइन जितना देखने में प्यारा लगता है उतनी ये पूरी की पूरी डिज़ाइनिंग खूबसूरत प्रोसेस नहीं है इसका। इसका प्रोसेस ट्रिकी भी है, इसका प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा सेफ्टी और कॉशन भी मांगता है। तो आपके ये जो प्लेट्स होती हैं जिनको जब निकाला जाता है एसिडिक सोल्यूशन में से, तो इनको भेज दिया जाता है क्लीनिंग के लिए, वॉशिंग के लिए, इनके ऊपर वैक्स लगती है दोबारा, वही वैक्स स्टेंसिल जिसकी हमने बात भी की थी, वैक्स लगेगी दोबारा, पूरी के प्लेट के ऊपर प्रिंटिंग दोबारा होगी, पूरी प्लेट के ऊपर डिज़ाइनिंग दोबारा होगी, और तब तक ये प्रोसेस पूरा रिपीट होता रहेगा जब तक आपकी प्लेट के ऊपर से पूरे तरह से एसिडिक इफेक्ट ख़त्म नहीं हो जाता। तब जाके आपकी प्लेट इस तरह की हो जाएगी कि सिर्फ उसके ऊपर एसिड के जो रिजल्ट्स हैं ना, मतलब जो डिज़ाइनिंग हुई है उसके वो नज़र आएगी, बाकी जो आपकी प्लेट है उसके ऊपर एसिड के कोई इफेक्ट्स नहीं होंगे। कोई एसिड ऐसा भी नहीं होगा कि थोड़ा सा रह गया होगा और आप कहेंगे कि टच करने से वो हार्मफुल हो जाएंगे, ऐसा भी कुछ नहीं होगा। तो एचिंग डिज़ाइंस के मामले में आपने याद रखना है कि डिज़ाइनिंग है कॉपर प्लेट्स पे भी होती है, ग्लास प्लेट्स पे भी होती है, किसी भी और मेटल प्लेट पे हो सकती है। हमने केमिकल प्रॉपर्टीज़ जब एसिड्स की पढ़ी थी, हमने ये बात पढ़ी थी कि एसिड्स रिएक्ट करते हैं मेटल्स के साथ। तो अब आप मुझसे पूछेंगे रिएक्ट कर जाते हैं ये तो मेटल के साथ, मेटल प्लेट्स पे डिज़ाइनिंग हुई कैसे? मेटल प्लेट्स पे डिज़ाइनिंग इस तरह से होती है कि आपके एक तो जो एसिड्स यूज़ हुए ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड्स नहीं हैं, अगर बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे तो शायद वो डिज़ाइन तो क्या, वो तो पूरी प्लेट ही डिस्ट्रॉय कर देंगे। ये एसिड्स बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, ये थोड़े से एक तो वीक एसिड यूज़ किए जाते हैं, दूसरा आपकी क्योंकि बाकी प्लेट कवर्ड होती है, सिर्फ उतना पोर्शन उसका एक्सपोज किया जाता है जितने पे हमें डिज़ाइनिंग चाहिए होती है, तो उतना पोर्शन किया एक्सपोज, बाकी प्लेट को कर दिया कवर। वैक्स स्टेंसिल से कवर करना, ये बात आपने भूलनी नहीं है। बाकी पोर्शन को हमने कर दिया कवर, उतना पार्ट किया एसिड में डिप और उतना ही टाइम दिया कि जितने टाइम में हमें वो डिज़ाइन या वो पैटर्न उभरा हुआ या प्रोमिनेंट तरीके से नज़र आए।
हमने एसिड में कर दिया उसको डिप और उतना ही टाइम दिया जितने टाइम में हमें वो एसिड में डिप हुआ हुआ और उसके बाद उसका जो डिज़ाइन है वो उभरा हुआ नज़र आए, बस एक्स्ट्रा टाइम नहीं उसको देते। तो ये आप देख लो प्रोसेस टाइम कंट्रोल्ड भी है, वैसे भी इसमें कॉशन करना बहुत ज़रूरी है, सेफ्टी मेजर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो भी इनको परफॉर्म करता है वो क्योंकि एक रिस्क पे होता है, वो एक एसिड के साथ कांटेक्ट में होता है, इस वजह से इस बात का ख्याल रखा जाता है कि वो बंदा जो भी ये डिज़ाइनिंग परफॉर्म कर रहा है ना, उसके पास सेफ्टी मेजर सारे के सारे हों। जिस तरह सेफ्टी ग्लव्स की हमने बात की थी, सेफ्टी सूट्स की बात की थी जो केमिस्ट के लिए डिज़ाइन होते हैं, तो वो वाली डिज़ाइनिंग होती है जब आपके पास सेफ्टी मेजर्स पूरे हों। आपने उस प्लेट को उसके बाद दोबारा गुजारना है इतने प्रोसीजर से कि वो बिल्कुल एसिड के इफेक्ट्स उसके ऊपर से हो जाएं ख़त्म, and finally you are done. और वो आपके पास जो प्लेट आती है उसके ऊपर होती है बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइनिंग, जैसे कि आपको नज़र आ रही होगी। ये डिज़ाइनिंग होती है जो बाद में मार्केट में जाती है, ये बिकती भी है, लोग इसको ख़रीदते भी हैं। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत लग रही होती है, इसका जो इफेक्ट आता है ना वो बहुत प्यारा आता है। ये प्लेट्स आपने बहुत दफ़ा देखी भी होंगी, ये मार्केट से बहुत आराम से मिल भी जाती हैं। प्रोसेस हमने समझ लिया, थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, लेकिन उसका रिज़ल्ट बहुत ही प्यारा है। एसिड्स की जब भी बात करेंगे सेफ्टी रखनी है, और दूसरी बात आपने याद रखनी है, दो एसिड्स यूज़ हो रहे हैं, एक है हाइड्रोफ्लोरिक एसिड और एक है नाइट्रिक एसिड। दोनों से रिलेटेड पेपर में एमसीक्यू आ सकता है कि कौन सा एसिड यूज़ होता है एचिंग डिज़ाइंस के लिए। तो नाइट्रिक एसिड का नाम भी याद रखें और हाइड्रोफ्लोरिक एसिड का नाम भी याद रखें। तो जी Students, देखा आपने एचिंग क्या होता है, एक एसिड को किस तरह से यूज़ करके इतनी इंट्रिकेट डिज़ाइंस बनाए जाते हैं, इतने प्यारे प्यारे पैटर्न्स बनाए जाते हैं जो कि यूज़ भी होते हैं और जो प्यारे भी बहुत लगते हैं। ये तो खैर हमने एसिड के एक यूज़ की बात की, ये यहाँ तक इतना ही है। इसके बाद हम मज़ीद बात भी करेंगे, कुछ और चीज़ों के बारे में भी करेंगे। आप सिर्फ इन चीज़ों को रिवाइज़ करो जो यहाँ तक हमने अभी तक डिस्कस की हैं, स्टडी की हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।